दोस्तों, हम सभी की चाहत होती है कि हमारा चेहरा खूबसूरत हो, किसी भी तरह के दाग धब्बे, फोड़े फुंसी हमारे चेहरे पर ना हो। और इसके लिए हम तरह तरह के ब्यूटी प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं तरह तरह की क्रीम लगाते हैं, जिनसे हमारा चेहरा और भी ज़्यादा खराब होता चला जाता है। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक नहीं बल्कि दो ऐसी रेमेडी शेयर कर रही हूँ, जिनका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आपकी जो स्किन है बिल्कुल बेबी सॉफ्ट हो जाएगी। किसी भी तरह के फोड़े, फुंसी, कील मुहासे, दाग धब्बे आपके चेहरे पर नहीं रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं। अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आता है तो आपको करना है लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और पास में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर से दबा दें, जिससे मेरे अगले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर लेना है ग्वार पाठा यानी कि एलोवेरा। इसको काटने के बाद ना इसको ऐसे ही लगभग आधा घंटे के लिए किसी ग्लास वगैरह में किसी भी चीज़ से टेक कर इस तरह से रख दीजिए। इससे क्या होगा, इसमें जितना भी येलो कलर का चिपचिपा सा पदार्थ है वो सारा का सारा निकल जाएगा। अब यहाँ पर इसको दो टुकड़ों में मैंने कट कर लिया है। साइड से इसके कांटों को हम हटा देंगे और इसकी स्किन को हम क्या करेंगे, अलग कर देंगे। दोस्तों, इसका जो जेल है ना वो हमें चाहिए, वो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये देखिए, मैं क्या करूँगी, इस तरह से चाकू से इसमें कट लगा लूँगी, जिससे इसका जो जेल है बहुत ही आसानी से बाहर निकल आएगा। ये देखिए, कुछ इस तरह से हमने इसको कट करके तैयार किया है और जो रेमेडी हम इसके अंदर डालेंगे वो भी अच्छे से इसके अंदर भर जाएगी और धीरे-धीरे करके इसका जेल भी निकलेगा और जो रेमेडी हम इसके अंदर डालेंगे वो भी हमारी स्किन पे अच्छे से काम करेगी। दोस्तों, बिल्कुल इसी तरह से जो दूसरी पत्ती है ना उसको भी मैंने इस तरह से कट कर लिया है और इसका भी हम जेल निकालने के लिए उसी तरह से चाकू लगाएंगे और ये देखिए, इसको भी मैंने इस तरह से तैयार कर लिया है। क्योंकि हम दो रेमेडी बनाने वाले हैं तो दोनों पत्तों को हम यहाँ पर यूज़ कर लेंगे। अभी दोस्तों हम इसके ऊपर डालेंगे चुटकी भर के हल्दी। एलोवेरा जो होता है हमारी त्वचा को मॉइस्चराइज करता है, डार्क स्पॉट को कम करता है, साथ ही जो भी सनबर्न वगैरह हो जाता है ना उसको भी ये रिमूव करता है। और इसके साथ यहाँ पर जो हमने हल्दी ली है, हल्दी तो आपको पता ही है कि हमारी स्किन के लिए कितनी ज़्यादा अच्छी रहती है। इन दोनों को जो हम इसमें मिक्स करके लगाते हैं तो दोस्तों स्किन से जुड़ी जो भी समस्याएं होती हैं धीरे-धीरे करके वो ख़त्म हो जाती हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पत्ता लिया है, उसका मैं बता रही हूँ। इसके बाद हमने यहाँ पर ली है देखिए चीनी। ये देखिए धीरे धीरे क्या होगी, ये चीनी हल्की हल्की मेल्ट हो जाएगी क्योंकि जो इसमें जेल है ना, तो इसलिए मैंने बड़े टुकड़े लिए हैं। आप चाहें तो इसको थोड़ा सा पीस करके भी ले सकते हैं। चीनी जो होती है हमारी त्वचा पे स्क्रबिंग का काम करती है, जितनी भी मृत कोशिकाएं हैं ना यानी डेड स्किन वो अच्छे से रिमूव हो जाती है।
दोस्तों, अगली जो चीज़ मैंने यहाँ पर ली है, वो यहाँ पर ली है कॉफ़ी। जी हाँ, कॉफ़ी बहुत ही अच्छी रहती है हमारी स्किन के लिए, हमारी जो त्वचा है उसकी गहराई से सफाई करती है। जितने भी एक्ने वगैरह हैं वो भी अच्छे से रिमूव हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए, पहला जो आ, मैंने पत्ता लिया था उसको मैंने तैयार कर लिया है। इसी तरह से मैं दूसरा भी तैयार करूँगी। तो यहाँ पर दूसरे पत्ते में भी, यानी जो एलोवेरा का जेल है उसके अंदर हमें कॉफ़ी को डाल देना है। दूसरी चीज़ भी मैं यहाँ पर ले रही हूँ चुटकी भर के हल्दी, ठीक है। और ये हल्दी आप अपनी किचन में जो यूज़ करते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आंबा हल्दी या फिर कश्मीरी या कस्तूरी हल्दी करके आती है मार्केट में, वो भी आप ले सकते हैं। वो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहती है। तीसरी जो चीज़ मैंने यहाँ पर ली है वो यहाँ पर लिया है चावल का आटा। चावल का आटा हमारी त्वचा को बहुत अच्छे से स्क्रब करता है और जितनी भी चीज़ें हमने इसमें मिलाई हैं, जब आप अपनी स्किन पर उन्हें लगाओगे तो आप देखोगे बहुत अच्छे से आपकी स्किन में चमक आएगी, गहराई से ये आपकी स्किन को साफ करेंगी। जितने भी फोड़े फुंसी आपके चेहरे पे हैं, दाग धब्बे हैं, वो धीरे धीरे करके रिमूव हो जाएंगे। तो इन दोनों में से किसी का भी आप यूज़ कर सकते हैं। कुछ लोगों को हल्दी सूट नहीं करती तो आप हल्दी को स्किप कर सकते हैं। सिर्फ जो कॉफ़ी लिया है हमने या चावल का आटा लिया है या चीनी ली है, इनका ही आप यूज़ करके अपने चेहरे की अच्छे से गहराई से सफाई कर सकते हैं। कैसे इसको यूज़ करना है चलिए देखते हैं। पहले दोस्तों अच्छे से आपको अपने चेहरे को पानी से साफ कर लेना है, कोई भी मेकअप वगैरह है उसको निकाल लीजिए और इसके बाद आपने जो ये यहाँ पर पत्ती तैयार की है इसको अच्छे से अपने फेस पर आपको अप्लाई कर लेना है। जब भी आप किसी शादी पार्टी में जा रहे हो, बस उससे पहले आपको क्या करना है, इस जेल से अच्छे से अपने चेहरे की मसाज कर लेनी है। जो निखार आपको अच्छे अच्छे महंगे महंगे फेशियल से मिलता है वही निखार आप देखेंगे आपको इस चुटकी भर हल्दी, कॉफ़ी और ये जो हमने चावल का आटा लिया है ना, इससे मिल जाएगा। दोस्तों जो लोग धूप में बहुत ही ज़्यादा जाते हैं, आपने देखा होगा उनके हाथ पैरों पे सनबर्न हो जाता है, काले काले से निशान छोड़ देता है। जितना भी जगह खुली रहती है वो एकदम ब्लैक हो जाती है। तो अपने खुले हुए हिस्सों पर भी, जैसे कि हाथ पर, गले पर, पीठ पर भी आप इसको अच्छे से लगा सकते हैं। लगभग पाँच से दस मिनट आप क्या कीजिए, इसकी बढ़िया से मसाज कीजिए। इसके बाद लगभग पाँच से दस मिनट के लिए इसको ऐसे ही आप छोड़ दीजिए, जिससे जितनी भी हमने इसमें चीज़ें डाली हैं वो अच्छे से आपकी स्किन में अंदर तक जाएं और अपना काम कर सके। इसकी जो गुडनेस है आपकी स्किन को अच्छे से मिल पाए। जिस तरह से हम parlour में जाते हैं और parlour में जब हम फेशियल कराते हैं तो फेशियल के स्टेप होते हैं ना, सेम उसी तरह से आपको इसको फॉलो करना है। ये देखिए जैसे मैं कर रही हूँ यहाँ पर, ठीक है। दो पत्तों को लीजिए आप, दोनों को अच्छे से अपने चेहरे पर आप मसाज कर सकते हैं। तो चाहे आप राइस फ्लोर डाल दीजिए या फिर शुगर डाल दीजिए, ठीक है। इन दोनों में से एक ही चीज़ का आपको इस्तेमाल करना है। दोनों तरीकों में से आप कोई भी एक यूज़ कर सकते हैं, दोनों ही बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताना है आपको। यूज़ कीजिए और इसके बाद इसके जब रिज़ल्ट आप देखोगे ना तो एकदम हैरान रह जाओगे, बहुत ही अच्छे आपको इसके रिज़ल्ट मिलने वाले हैं।
बस इसके बाद आपको चेहरे को अच्छे से पानी से धुल देना है। I hope दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहा होगा, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye everyone.